नमस्कार गुल्स आप लगोने अभी तक इसको कुछ नंबर टू और त्री कर लिए है कोशें नंबर टू का सलुचन आपको कल मिला था कोशें नंबर थृ का सलुचन भी ऋलेडी आपको मिल चुका है अगर किसी को नहीं मिला है तो मुझे बता देगा मैं उसे बेज दूंग कोशन नमबर चार कि अगर हम बात करें तो इसमें कुछ नई चीज़ें हैं जरा ध्यान से सुलने समझ लें कोशन नमबर चार में आपको इंप्लाइज प्रोविडेंट फंड दिख रहा होगा इंप्लाइज प्रोविडेंट फंड को अक्सर इस्टुडेंट्स गलती से स्पेसिफिक फंड मान लेते हैं जबकि यह एक कम्प्लीट लाइबिलिटी है और इसका टीट्मेंट वैसे होगा जैसे बाकी लाइबिल्टी होती जैसे संदी क्रेडिटर्स को आप कि अवल नई बैलेंश फीट में लाइबिल्टी साइड में दिखा देते हैं सिमिलरली इंप्लाइबिल्ट फंड भी ऐठाराजार एजट इस नई बैलेंस की लाइबिल्टी साइड में दिखा जाएगा ठीक तो यह बिल्कुल भी एक्यूमिलेटर प्रॉफिट या इस पेसिफिक फंड नहीं है कि इसका कोई हिस्सा बचा रहा जाए सरप्लेस साब ब बाथने हैं सटरप्लेस बाथने हैं एंप्लाइज कंफेंशन फंड यह दोनों एकदम अलग हैं इनको बिल्कुल भी मिक्सरी मत कीजिएगा मैंने नाम लिया है किए इंप्लाइज compensation fund यह specific fund है implies compensation fund इसलिए बना जाता है कि अगर किसी imply को कोई accident हो जाए और हमें compensate करना पड़े तो वो अचानक से उपजी हुई एक liability होती है और वो firm के लिए loss होती है उसका कहां से विवस्था हो सकेगी इसके लिए हम यह पहले से विवस्था कर रखते हैं अगर question में implies compensation fund दिया गया हो और कहा गया हो कि किसी imply को compensation के तोर पे 10,000 रुपे दिये गए और मान लिया कि पहले से जो fund बना हुआ है वो 12,000 है तो 10,000 रुपे इस 12,000 में से use कर लिए गए और finally जो 2,000 का surplus बचेगा surplus कितने का 2,000 का यह partners capital account के credit side में old ratio में बाट दे जाता है यानि कि specific fund या special purpose fund जो होते हैं उनका surplus partners capital account में credit side में old ratio में बाट आ जाता है लेकिन यह केवल specific fund के उपर लागू है implies personalized provident fund यह specific fund नहीं है यह special purpose fund नहीं है यह liability है और liability को आप touch नहीं कर सकते इसे खेवल liabilities में नई firm की balance sheet में दिखाया जाएगा तो यह बात मैंने आपको बताई एक और बात reserve fund यह क्या है यह वैसा ही treatment करेंगे जैसे कि कल के examples में बता चुके क्या करेंगे इसका partners capital account के credit side में old ratio में बाटना है ठीक profit and loss के साथ भी यही treatment होगा जो reserve fund का है इसे भी partners capital account के credit side में old ratio में बाटेंगे goodwill यहां 15,000 की नजर आ रही है और नीचे adjustment number one में goodwill है 50,000 की तो यह जो 35,000 का increase है इसे revaluation account के credit side में दिखाएंगे उके उसके बाद में कुछ और adjustment बाकी यहां पर कुछ भी ऐसा खास नया नहीं है adjustment जल्दी से समझ लिजी जो एकाज समझने जैसी है देखेंगे यह second वाला सिदे सिदे revaluation का है आप सभी को यह पता होगा पेटन्स का मूली 3000 से बढ़ाना है परंद सैंतर का मूली 15,000 से अधिक किया हुआ था यह 3000 से बढ़ेगा रिवलेशन के debit साइड में प्रवधान तो आपको पता हुएत प्रवधान जितने के यहन नजरा रहे हैं 20,000 में से प्राविधान 400 घटाने के बाद ये 19,600 नजर आ रहा है लेकिन जब आप अभी प्राविधान बनाएंगे तो वो 20,000 का बनाएंगे कितना 5% 20,000 का 5% कितना आएगा 1000 आएगा 400 पहले से बना हुआ है तो जो प्राविजन आप बनाएंगे वो 600 का और नया बनाएंगे रिवेलिवेशन एकाउंट में 1000-400 600 रुपे रिवेलिवेशन के डेबिट साइड में आएगा प्राविजन फार बैट डेट अंडेटर्स के नाम से कितना 600 आएगा क्योंकि ये 1000 होना चाहिए 5% 20,000 का और ये 400 पहले से बना तो किवल नया कितना बनेगा 600 किधर आएगा रि बनेगा इसे कहा दिखाएंगे इसे दिखाएंगे आप रिवेलिवेलिशन के डेबिट साइड में उन्नेसजार का 3% ओके फिर जो लेंदारों का अभी बनना है ध्यान रखेगा ग्रेंड न अमिश्ब उसके लिए जानना पड़ेगा कि creditors कितने के creditors की value आपको दिख रही है यह 10,000 10,000 का 3% दिखाएंगे revolution के credit side में कितना आएगा 300 कर लेंगे ना खेर उसके बाद में है चोथा बीमा प्रीमियम की समस्त राशी लाभान खाते में डेविट कर दी गई थी इसमें से 870 पूरदत मानते वे आगे ले जाने हैं देखिए पूरदत वे जो होते हैं उन्हें आप prepaid expenses को आप क्या मानते हैं asset liability तो इसे asset मानते हैं और asset में 870 की बड़ोतरी हो रही है तो this is a case of increase in asset और asset में अगर increase हो जाए तो उससे कहां दिखाते हैं tuAKE evaluation account के सोगedel ए क्रेडिट साइड में आज रेपीट क्रेडिट साइड में तो यहे 870 पर चया लिखा जाएंगे वाई prepaid इंशोरेंस प्रीमियम, ओके, 870, in the credit side of revaluation account, फिर एक बात और है, विन्योगां का मुलंकन किया गया है, कितने पर, 16,000 पर, तो आप देख लिए कि विन्योग पहले से कितने के थे, विन्योग की जो value है, वो नजर आ रही है, 20,000, 16,000 पर किया गया है, तो ये revaluation में 4,000 की कमी ह investment में 4,000 की कमी है, revaluation के कि साइड में, डेविट में, कितना, 4,000, समझ में रही बात, एक और बात है, 5000 करमचारी, श्यतिपूर्थ का एक दायत्तु है, देखे, श्यतिपूर्थ के लिए कोई अलग से प्रावधान, अगर आप देखे, liability side में कहीं नहीं है, तो अगर श्यति in liability का case है, increase in liability कहां आती है, revaluation account के, debit side में, कितना आएगा, 5000, अच्छा, फिर नीचे सुचना है, सुनील को समस्त भुक्तान कर दिया गया, सुनील को भुक्तान करने के लिए, अनिल ने अपने सयंत्र और स्टॉक की जबानत पर आवश्यक राश्य राश्य रिन ले ली, तो जितना भी payable amount होगी, सुनील को, उतने का रिन लिया गया है, ऐसा माना जाएगा, तो उसके लिए एक general entry होती है, क्या, उसके लिए general entry होगी, bank account debit to bank loan account, और जो bank में पैसा आ गया है, इससे क्या भुक्तान कर दिया जाएगा, सुनील को सुनील's capital account debit to bank account, अगर आपको cash account बनान हो तो उसमें यह entry की laser posting हो जाती है, वैसे cash account बनाने के लिए कहा नहीं गया है, तो आपको जरूरत नहीं है, बना लेना इसलिए बहतर होता है, क्योंकि आपको इसकी amount निकालनी पड़ेगी, जो कि balance sheet में आपको इसे दिखाना होगा, balance sheet में आप इसे दिखा सकें, इसके नहीं कर पाएंगे, क्योंकि यह death वाला case है, इसे भी पढ़ाना बाकी है, question number 7 बिलकुल कर सकते हैं, इसमें अब तक का ऐसा कोई topic नहीं है, जो मैंने आपको बताया नहीं है, ठीक है, आठवा हो चुका है, नवा आपको बताया जा चुका है, question number 10 जो है, इसमें भी सब है, इसके बारे में अगर कुछ कहा जाएगा, तो इसका भुगतान करेंगे, अगर नहीं कहा जाएगा, तो कुछ नहीं करेंगे, कहा है, इन्होंने, कि बैंक शेस कम से कम 20,000 रख करके, सेश रास बैंक और आपको बुगतान किया जाना है, 20,000 रुपे रखना है, यह treatment पहल आज गल्स आपको यहां तक के questions करने हैं, सभी को, जिन-जिन questions को अगर किसी ने एक से बारा तक नहीं किया है, they all are supposed to solve these questions, if you have any problem in any of the questions given today, then you are supposed to ask, okay, so good luck to all of you, thank you very much.